हेलो दोस्तों, तो आज से pitr paksh शुरू हो गया है। तो आपको ये दिखाना था कि सिंधी लोग श्राद्ध कैसे करते हैं। तो जैसे क्या होता है कि किसी बड़े बुज़ुर्ग का जो गुज़र जाते हैं उनका श्राद्ध करने के लिए ये सिस्टम रहता है कि जैसे हम क्या करते हैं, उनके आगमन को दिखाने के लिए कि पितृ जो हैं वो घर में आ गए हैं, उनके लिए हम क्या करते हैं, ये हमारे घर का रिवाज है ख़ास करके। आ, मुझे नहीं पता कि दूसरे सिंधी क्या फॉलो करते हैं, पर हम आ, तो यही फॉलो करते हैं कि हम एक आधा कच्चा आधा पक्का फुल्का बना लेते हैं और उसके ऊपर ये आटे का दिया रखते हैं। और जैसे आज जो है हमारे घर में सिर्फ एक ही व्यक्ति का श्राद्ध है और मेरी परदादी का श्राद्ध है, इसलिए हमने सिर्फ एक मुखी दिया रखा है, पानी का लोटा भर के रखा है और यहाँ अक्खा रखा है। अब सुबह सुबह जब हम ये फट्टी धामते हैं, धामने का मतलब फट्टी जब रखते हैं इसको या आसन रखते हैं, इसका मतलब ये कि अब हम पितरों का स्वागत करने के लिए ये फट्टी रखी है। और फिर क्या है, इसके साथ ही यहाँ जगह पे हम बिठा देते हैं आसन लगा के, और ये दक्षिण दिशा की तरफ इसका मुंह रखा हुआ है। तो अब क्या है कि यहाँ पे एक दातुन भी रखी हुई होती है, तो वो तो क्या है, अब दातुन अब चूँकि श्राद्ध हम खिला चुके हैं ऑलरेडी, तो यहाँ पे वो दातुन नहीं रखी हुई, वरना हम यहाँ पे एक दातुन भी रखते हैं, वो कांगवास के साथ चली जाती है। तो ये फट्टी जो है ये रखते हैं, ये पितरों का स्वागत करने के लिए या उनको विराजमान करने के लिए है, जिसको हम सिंधी में फट्टी धामण बोलते हैं। और मुझे नहीं पता दूसरे सिंधी क्या बोलते होंगे, हमारे घर में तो यही बोला जाता है। अब इसके बाद क्या होगा, जैसे शाम को अब इनको विदाई देनी होगी तो ये लोटा उठा के चले जाएंगे और ये अक्खा भी छोड़ आएंगे वहाँ पे। ये दिया यहाँ से घर से चला कर लेकर जाएंगे और उसके बाद इनको विदा करने के प्रतीक के रूप में ये दीपक जो है हम ले जाएंगे और नहर में इसको तार देंगे। अब जब इसको जो दिया तराने के लिए लेकर जाएगा तो वो इंसान अकेला जाता है, कोई साथ में नहीं जाता। ये ज़रूर ध्यान रखते हैं कि जब पितरों को विदा करते हैं या उनका दिया जला कर लेकर जाते हैं तो पीछे वापस मुड़कर नहीं देखते और सीधा घर से निकल जाते हैं और रास्ते में चुप रहते हुए, शांत रहते रहते हम नहर के पास जाते हैं। अब क्या है कि आजकल ख़ास करके हम राजस्थान में रहते हैं तो यहाँ पे नहर वगैरह इतनी आसानी से नहीं मिलती, तो प्रॉब्लम ये रहती है कि हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं कि पीपल के पेड़ पर इस दिए को छोड़ आते हैं। तो वो प्रतीक होता है कि अब हमने पितर को हमने विदा कर दिया है। जैसे मान लो किसी दिन किसी का घर में जो है आ, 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 मान लो दो लोगों का या दस लोगों का या बीस लोगों का या चालीस लोगों का इतना तो होता नहीं है तो मैं ऐसे ही बढ़ा चढ़ा के एग्जैजरेट करके बोल रहा हूँ। मतलब मान लो पाँच लोगों का भी कई बार हो जाता है, क्योंकि सिंधियों में रिवाज़ है कम से कम तीन पिछली पीढ़ियों का या नस्लों का श्राद्ध हम करते हैं। तो जैसे आज मेरी परदादी का है, मेरे दादाजी का भी होता है, और इस तरीके से तीन नस्लें चलती हैं, पिछली नस्लों का हम करते हैं। तो अब ये क्या मान लो आज दो या तीन लोगों का या चार लोगों का होता तो फिर ये दीपक जो है वो चौमुखी का हो जाता बजाय एक मुखी के। पर आज चूँकि एक ही इंसान का है तो हमने एक दिया हमने यहाँ पे रख दिया। और अमावस के दिन जो है हम चौमुखी दिया रखते हैं यहाँ पे। अब ये जो फट्टी धामने का रिवाज है ये कुंवारे लोगों के लिए नहीं किया जाता अनटिल अनलेस वो बालिग हो। मतलब अगर वो तेरह चौदह साल से बड़े हैं, कई लोग कहते हैं अठारह साल से बड़े हैं, डिपेंड करता है कि क्या नियम है। पर शास्त्रों के हिसाब से अगर आप महाभारत में सुनोगे तो उसमें तेरह साल बताया हुआ है। तो जो तेरह साल से छोटी उम्र के लोग होते हैं उनके लिए फट्टी धामने का रिवाज नहीं होता। तेरह साल से जो बड़ा होता है उसके लिए फट्टी धामने का रिवाज होता है। सिंधी खासकर जो हैं वो अनमेरिड लोग जो गुजर जाते हैं उन लोगों के लिए फट्टी नहीं धामते। तो जो तेरह चौदह साल की उम्र में, पंद्रह सोलह साल की उम्र में मर जाते हैं, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं, इन्फेंट्स मर जाते हैं, तो उनके लिए पट्टी धामने का रिवाज नहीं होता। <clears throat> उनके लिए बस सिर्फ श्राद्ध खिला देते हैं किसी छोटी बच्ची को, जिसको सिंधी में न्याणी कह देते हैं, या किसी ब्राह्मण को खिला देते हैं। कई बार लोग जो है वो उनके घर पर दे आते हैं, पर चूँकि हमारे घर में आज भी ट्रेडिशनल तरीके से फॉलो होता है तो हमारे घर में छोटी बच्ची या ब्राह्मण आते हैं और वो खुद खा कर जाते हैं। तो ये एक था। अगर और वीडियो भी मैं pitr paksh पे लेकर आऊँगा कि लेकर आऊँगा कि सिंधी इसको और क्या क्या करते हैं। और तब तक के लिए आप इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।